मैं लौटी हूँ एक और बढ़िया से dessert रेसिपी के साथ, जिसका नाम है fruit cream. Fruit cream बहुत ही टेस्टी लगती है और बनाने में बहुत आसान है। कुछ ही Ingredients के साथ ये फटाफट रेडी हो जाती है। जो भी मन चाहे fruits हैं वो आप इसमें ऐड कर सकते हैं और उसका मज़ा उठा सकते हैं fruit cream में। ये बहुत ही हेल्दी dessert है और झटपट बन जाता है। इस रेसिपी की ख़ास बात ये है कि ये साल में कभी भी बना सकते हैं आप, जब चाहे मन करे, क्योंकि इसमें मन चाहे fruits चलते हैं। गर्मियों के हिसाब से गर्मियों के fruits चलेंगे और सर्दियों के हिसाब से सर्दियों के। fruit cream की आसान सी रेसिपी को आप कभी भी बना सकते हैं किसी भी त्यौहार पे, या वैसे भी जब चाहे आपका मन करे खाने का मीठा। fruit cream को सही तरीके से बनाने के लिए मेरे साथ इस वीडियो के एंड तक जुड़े रहें।
स्वागत है दोस्तों आपका अपने चैनल SG Food World में। अपने स्नेह और प्यार को बनाए रखें और सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल बटन प्रेस करें लेटेस्ट अपडेट्स एंड नोटिफिकेशन के लिए। तो चलिए बिना किसी देरी के शुरू करते हैं।
fruit cream बनाने के लिए आपको लेनी है 200 सौ क्रीम। मैंने यहाँ पे अमूल की fresh cream ली है। आप चाहें तो घर की मलाई भी ले सकते हैं। मलाई को fresh cream में कन्वर्ट करने के लिए आपको लेना है डेढ़ सौ एम एल मलाई और 50 एम एल मिल्क। इसको आप विप करेंगे अच्छे से जब तक ये थोड़ा थिक नहीं हो जाता। अगर आपके पास बीट करने के लिए बीटर नहीं है तो आप विस्कर का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, मैनुअल विस्कर आता है, या फिर फोक का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। इसको विस्क करना है जब तक ये थोड़ा थिक नहीं हो जाता और आपको दिख जाएगा इसकी जो क्वांटिटी है वो थोड़ी बढ़ जाएगी। अच्छे से बीट करना है और ये भी ध्यान रखिएगा जो क्रीम है वो थोड़ी chilled होनी चाहिए। अब मैं इसमें ऐड करूँगी one third cup of powdered sugar. चीनी को मैंने पीस लिया है मिक्सी में। इसको पहले अच्छे से मिक्स कर लेंगे, फिर उसके बाद बीटर से फिर बीट करेंगे। अगर आप ऐसे ही कर देंगे तो सारी शुगर बाहर आ जाएगी। बहुत अच्छे से मिक्स कर लेंगे। देखिए कितनी बढ़िया क्वांटिटी हो गई है ये, ऑलमोस्ट डबल। मेरा यकीन मानिए दोस्तों, इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें। बनाने की देर है बस, सब खाते रह जाएंगे। अब जो हमने क्रीम व्हिप करी है उसको बड़े बाउल में ट्रांसफ़र कर लेंगे। साथ ही इसमें ऐड करेंगे डेढ़ cup finely chop fruits. Fruits को बहुत ही बारीक काटिएगा, इसका टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है। आप अपने मनपसंद के कोई भी fruits इसमें ऐड कर सकते हैं, मैंगो, एप्पल, बनाना, कीवी, अनार, अंगूर, बहुत सारे fruits इसमें ऐड करिएगा, टेस्ट बहुत अच्छा आएगा। पर इसमें याद रखिएगा वाटर बेस्ड fruits मत लीजिएगा और सिट्रस fruits भी मत ऐड कीजिएगा, उससे टेस्ट अच्छा नहीं आता है। अब मैं इसमें ऐड करूँगी छः से सात बारीक कटे हुए काजू, साथ ही आठ से दस बारीक कटे हुए बादाम। बादाम को थोड़ी देर भिगोना है, मतलब छः से सात घंटे के करीब। और इसमें ऐड करेंगे दस से पंद्रह किशमिश।
गार्निश के लिए कुछ बादाम और काजू के टुकड़े बचा लेंगे। ड्राई fruits डालने से बहुत ही क्रंची सा टेस्ट आता है fruit cream में। सारे fruits को अच्छे से मिक्स कर लेंगे क्रीम में और ये रेडी है। fruit cream बनाते बनाते ही मेरे मुंह में पानी आ गया। अब और वेट नहीं होता है, इसे सर्व करते हैं। और बेटर रिजल्ट्स के लिए आप इसको तीन से चार घंटे के लिए रेफ्रिजरेट कर दें और फिर सर्व करें। ये ठंडी ठंडी fruit cream समर्स में बेस्ट dessert recipe है। इनफैक्ट ये सर्दियों में भी बहुत टेस्टी लगती है। गार्निश करें इसे ड्राई fruits और fruits के साथ। और ज़्यादा देर मत लगाइए, जल्दी से बनाइए इस रेसिपी को और मेरे साथ शेयर कीजिएगा अपने बढ़िया बढ़िया कमेंट्स। मिलूंगी ऐसी ही और बढ़िया बढ़िया रेसिपीज़ के साथ। तब तक के लिए good bye, take care, don't forget to like, share and subscribe.